तो नमस्कार, मैं Awanish Hindustani nation first channel में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम देश में एक ऐसे दुश्मन से लड़ रहे हैं जो ना दिखाई देता है ना सुनाई देता है, ना ही उसकी कोई पहचान है। और, और तो और सबसे बड़ी बात यह है कि वो दुश्मन हमारे आपके बगल में, हमारे अपनों के बीच में, हमारे अपनों के रूप में छिपा हुआ है और जिसका जीता जागता उदाहरण अभी शायद 9 मार्च को लंदन से आई कनिका कपूर कोई गायिका है और वो लेके पूरे देश में उन्होंने कहां-कहां कैसे कैसे उसका विस्तार किया है। और ऐसे हमारे बुद्धिजीवी लोग हैं जो किसी स्टेट के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, किसी स्टेट के स्वास्थ्य मंत्री हैं, वो किस दल से हैं, किस पार्टी से हैं, ये मेरा लेना देना नहीं है, क्योंकि हमारा दुश्मन, उनका दुश्मन, हम सभी का दुश्मन सिर्फ और सिर्फ एक है जो छिपा हुआ है। हमारी और आपकी हर एक्टिविटी को वो जानता है और उसी का सहारा लेकर हमारे आपके बीच में फैल रहा है और उसको हम ही और आप अपने माध्यमों से फैला रहे हैं, अपनी शरीर के माध्यम से फैला रहे हैं। हम लोग कितने मूर्ख हैं। घर के अंदर अगर मच्छर उड़ता है तो उसके लिए हम काला हिट रखे हुए हैं। अगर कुछ ऐसी भी पीढ़ियां हैं जो नहीं जानती होंगी, मच्छरों से बचने के लिए आज भी गांवों में मच्छरदानी लगाई जाती है। उनकी सुविधा के लिए बता दूं कि वो एक ऐसा टेंट है जिसके आर पार भी दिखाई देता है, हवा भी आती है, उजाला भी आता है, फिर भी आप सुरक्षित रहते हो, उसको मच्छरदानी बोलते हैं। लेकिन ना ही इस दुश्मन के लिए मच्छरदानी काम करने वाली है, ना ही काला हिट अभी तक बन पाया है। यहां तक कि अगर खटमल भी हमारी चारपाई में घूमते हैं तो उसको ठोक करके नीचे गिरा के हम मार देते हैं, लेकिन इसको मारे कैसे ये तो दिखाई भी नहीं देता है और देखने के लिए बहुत ही हाई फाई सूक्ष्मदर्शी चाहिए, उसके लिए कोई नई टेक्नोलॉजी की चाहिए। लेकिन हम लोग अभी एक पुरानी सोच में जाने के लिए तैयार नहीं हैं। और वो पुरानी सोच ये जो हमारे सभ्यता संस्कृति ने हमको बताया कि कुछ देर के लिए, कुछ दिनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए एकांतवास में चले जाइए। ये एकांतवास एक सनातन का ऐसा शब्द है, मुझे लगता है कि सबसे बड़ा कारगर अगर कुछ है अभी जब तक दवा नहीं बन रही है, सबसे बड़ा कारगर उपाय एकांतवास है। और जिसका हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी आप लोगों से अपील की है जनता कर्फ्यू के नाम से। मुझे लगता है कि ये एक बहुत ही बेहतरीन कदम है जिसमें सभी की रक्षा है, ऐसे लोगों की भी रक्षा है जो देश के अंदर वैचारिक वायरस के रूप में काम कर रहे हैं, उन लोगों को भी उतना ही खतरा है। और मुझे लगता है कि कुछ लोगों के लिए तो ये स्लीपर सेल का ना काम करने लग जाए और उस विचारधारा के लोग उस पर एक्टिव भी हो चुके हैं। इसलिए मैं कहना चाहूंगा अपने सरकारों से कि जिन मंत्रियों ने, जिन गायकों ने ऐसी घटनाएं घटाई हैं समाज के अंदर, देश के अंदर, उनके लिए यह भी मैं सुन रहा था न्यूज़ चैनलों पे कि किसी की छः महीने की सजा, किसी की दो साल की सजा है, ऐसे तीन दो सौ उनहत्तर या तीन सौ उनहत्तर ऐसे ही कुछ कानून थे। मैं बोलना चाहूंगा कि ऐसे लोगों के लिए मानवता द्रोही कानून बनाना चाहिए और इंसानियत द्रोही कानून बनाना चाहिए और इन लोगों को आजीवन कारावास करना चाहिए, चाहे ये एमपी एमएलए कुछ भी हो, किसी की भी हो, कोई भी गायक हो। क्या ये नहीं जानते थे हमारी सरकारें, हमारे मुख्यमंत्री, हमारे बुद्धिजीवी, हम और आप? आज मेरे बेटे ने मुझे फोन किया और बोलता है कि पापा मोदी जी सर्जिकल स्ट्राइक करने वाले हैं कोरोना के ऊपर 22 तारीख को, और हम लोगों को उस स्ट्राइक में भाग लेना है। अब सोचिए, उतने बड़े आठ नौ साल के बच्चे के पास इतनी बुद्धि है, लेकिन ये लोग जो समाज को चलाने का जिनके हाथ में पावर दिया गया है, हम ही लोग आपने दिया है, ये लोग ऐसे कर्म कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, इसका जवाब मैं आपसे पूछना चाहता हूं। ऐसे लोग को चुन के आप भेज रहे हैं और ऐसे भी लोग हैं जो आज तक बस ये सोच रहे हैं कि ये फैल जाए, अभी तक जो रोक के रखा है उसकी भी बुराई कर रहे हैं कि अभी तक फैल फैला क्यों, जबकि हमारा एवरेज सभी देशों से बेहतर है उसको दबाने में। वो तो इंतजार कर रहे हैं, बस उनको एक मुद्दा भी मिल गया है कि ऐसे नेता, ऐसे नेता क्या करें, अलादीन का चिराग उनके हाथ में लग गया है। अब उनके पास कोई मुद्दा तो बचा था नहीं। हाँ, कोरोना आने के बाद हमारे देश में कुछ नास्त्रेदमस भी पैदा हो गए, जिनको पहले से छह महीने पहले से मालूम हो गया है कि इकोनॉमी अब सुनामी आने वाली है इकोनॉमी के अंदर। कुछ ऐसे भी नेता हैं, विश्लेषक हैं, जो उनकी विचारधारा का समर्थन करते हैं। टीवी डिबेट में मैंने सुना मोदी जी के भाषण देने से दो चार घंटे पहले उन्होंने भविष्यवाणी कर दी कि वो ऐसा संदेश देंगे कि देश का नुकसान होगा। उनका नाम शुभ्रांश राय जी है।
और जो नास्त्रेदमस ये हो गए, उनके ही पार्टी के बड़े लीडर नास्त्रेदमस हैं, माननीय राहुल गांधी जी। अगर आप मेरे बच्चे से पूछेंगे तो उनसे बेहतर इकोनॉमी के बारे में वो बता सकता है, क्योंकि उसने ही बताया कि सर्जिकल स्ट्राइक होने वाली है। और वाकई ये सर्जिकल स्ट्राइक ही है। आपको क्यों लगता है मोदी जी ने संडे का ही दिन क्यों चुना? वो इसलिए चुना कि शनिवार को कम से कम आदमी बहुत लेट होगा तो अपने परिवार के साथ नौ बजे, दस बजे तक पहुँच जाएगा शनिवार की शाम को। पूरी रात अपने घर में रहेगा, सुबह से सात से लेकर नौ बजे तक संडे का मोदी जी का जो जनता कर्फ्यू है उसमें साथ देगा उनका, और नौ बजे के बाद भी वो घर पे ही रहेगा पूरी रात, फिर सोमवार सुबह में उसका प्लान जो भी होगा वो करेगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, जितने लोगों को भी ये वीडियो मेरा मिले, कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए मेरे इस चैनल को, क्योंकि इसका नाम नेशन फर्स्ट है। मैं उसी विचारधारा का समर्थक हूं। इसलिए एकांतवास जो हमारे सनातन का एक शब्द है, और वो सिर्फ एक शब्द मात्र नहीं है, वो जीवन शैली की एक वो कला है जो जीवन को आगे बढ़ाती है, पीढ़ियों को आगे बढ़ाती है, ज्ञान को, विज्ञान को, इस देश को आगे बढ़ाती है। इसलिए मैं आप सबसे नमस्ते बोल के, हाथ जोड़ के, प्रणाम करके, रिक्वेस्ट करके, जिस भाषा में आप समझते हो, कृपया समझने की कोशिश करिए। हम देश के अंदर उस दुश्मन से लड़ रहे हैं जिसका कोई अस्तित्व दिखाई नहीं देता। ये सॉफ्टवेयर की तरह है, ये हार्डवेयर नहीं है कि खटमल की तरह मार दोगे, मच्छर की तरह ऐसे कर दोगे। ये सॉफ्टवेयर है, इसका नाम भले ही कुछ हो, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ एक सॉफ्टवेयर की तरह काम कर रहा है। और कोई भी सॉफ्टवेयर तब काम करना बंद कर देता है जब उसको पावर नहीं मिलता है। इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि उस कटआउट को निकालिए जो एक दूसरे को कनेक्टिविटी समाज के अंदर बनी हुई है, और एकांतवास में जाइए और इस देश, समाज, अपनी आने वाली पीढ़ियां, अपने भविष्य, अपने देश को बचाइए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, सत्यमेव जयते।